जो छात्र पहली बार किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में उतर रहे हैं तो उनके सामने एक बड़ा सवाल ये होता है कि कौन सी किताबों का सिलेक्शन किया जाए, कौन सी किताबों को चुना जाए जो कि उनके लिए मस्ट have हैं और वो परीक्षा में उनको सफलता भी दिला सकती हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप ग्रुप सी, ग्रुप डी या फिर Lekhpal भर्ती, UPSI और Super TET आदि परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कुछ टॉपिक बिल्कुल कॉमन होते हैं। कॉमन टॉपिक में हिंदी से संबंधित सवाल जरूर पूछे जाते हैं। जनरल साइंस एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो सब में कॉमन है। मैथ्स ये भी कॉमन है और स्टैटिक जीके, इसके अलावा करंट अफेयर्स भी। यानी कि कुछ ये टॉपिक ऐसे हैं जिस पर आपकी पकड़ हर हालत में बनी हुई होनी चाहिए। भले ही आप ग्रुप सी की तैयारी कर रहे हो, ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हो, UPPCS, UPSSSC, कोई भी परीक्षा हो, ये ऐसे टॉपिक हैं जिस पर आपकी ग्रिप होनी चाहिए। जैसे कि अगर आप आर ओ आर ओ की तैयारी करते हैं यूपीपीएससी की, तो आपको हिंदी, जनरल साइंस, मैथ्स, यानी कि ये सारे टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो मैं अलग-अलग आपको बताऊंगा कि इनके लिए कौन-कौन सी किताबें आपको रखनी चाहिए, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं हिंदी के बारे में। दोस्तों, बहुत ही संक्षेप में बताऊंगा आपको कि हिंदी के लिए अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप एन सी ई आर टी कक्षा एक से लेकर आठ तक की या फिर यूपी बोर्ड की कक्षा एक से लेकर आठ तक की जो किताबें हैं उसको आप पढ़ डालिए, ठीक है। और साथ ही साथ जो इसके राइटर्स होते हैं उनकी जो जीवनी होती है उसमें उनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं और जन्म और मृत्यु से संबंधित किस विधा के कवि हैं, लेखक हैं, ये सारी जानकारी एक नोटबुक में आप नोट कर लीजिए। और हर किताब के अंत में आपको ग्रामर वाला जो पोर्शन मिलेगा उसको भी पढ़ लेना है और उसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट कर लेना है। तो ये मुश्किल काम नहीं है, इसको आप एक सप्ताह में कर सकते हैं क्योंकि हिंदी को कवर करना सबसे आसान लगता है मुझे। और इसके अलावा कोई भी एक ग्रामर की बुक आप चाहें जो चाहें तो परचेज करके रख लीजिए, ठीक है। तो नाम नहीं बताऊंगा आपको, जो भी ग्रामर की किताब आसान लगती हो, आसान भाषा में लिखी गई हो, आपको लगता हो कि ये किताब मुझे अच्छे से समझ में आ रही है, वो किताब आप परचेज कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं हम लोग जनरल साइंस के बारे में, सामान्य विज्ञान के बारे में। तो इसके लिए भी बस यही राय है कि कक्षा एक से लेकर दस तक की एन सी ई आर टी या फिर यूपी बोर्ड की किताबों को पढ़ लीजिए। और इसमें जो इम्पोर्टेंट छोटे-छोटे जो डेफिनेशन होते हैं हर टॉपिक से पहले, वो डेफिनेशंस आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। साथ ही साथ इसकी जो यूनिट्स होती हैं, इकाई होती हैं, वो भी। और अगर आप UPSSSC या फिर यूपीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए भी और अन्य परीक्षाओं के लिए भी घटना चक्र का जो सॉल्व आता है उसको आप ले सकते हैं। आपके लगभग लगभग सारे टॉपिक यहाँ पर कवर हो जाएंगे। इसके बाद बात करते हैं हम लोग इतिहास के बारे में कि इतिहास को कैसे पढ़ें।
दोस्तों यहाँ पर मैं आपको राय दूंगा कि आप लूसेंट को पढ़ डालिएगा एक बार। हालांकि लूसेंट के कुछ फैक्ट इतने शार्ट हैं कि वो आपको याद नहीं होंगे, लेकिन फिर भी एक तथ्यात्मक जानकारी आपको मिल जाती है, तो लूसेंट को आप लोग पढ़िए। एनसीईआरटी और यूपी बोर्ड की वही कक्षा एक से आठ तक की किताबें, हिंदी या अंग्रेजी जो भी भाषा में हो, उसको आप लोग पढ़ लेंगे तो पूरा क्या होता है कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में वो चीज़ें आपको जो सारे तथ्य जो होते हैं वो शुरू से लेकर अंत तक याद हो जाते हैं, पूरी एक कहानी आपको मिल जाती है। और मुझे जो किताब सबसे अच्छी लगती है तथ्यात्मक रूप से वो है किरण कंपटीशन की किताब, तो इसको भी आप चाहें तो परचेज कर सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन लिंक मैं आपको दे दूंगा, फिलहाल थोड़ी देर बाद आप लोग चेक कर लीजिएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को। गणित के लिए तो बस यही कहूँगा कि एक ही किताब पर्याप्त होगी। अगर आप कक्षा छः सात आठ की किताबों किताब जो होती है एनसीईआरटी की या फिर यूपी बोर्ड की वो नहीं पढ़ना चाहते तो आर एस अग्रवाल का पर्याप्त है। तो ये आप हिंदी या अंग्रेजी माध्यम जो भी आपको पसंद आए वो आप ले सकते हैं, सारे फैक्ट आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और इसके बाद बात करते हैं करंट अफेयर्स के बारे में, तो कोई भी एक मंथली मैगजीन पढ़िए और यूट्यूब पर कोई भी एक चैनल जो कि सरल भाषा में और पूरे महीने का करंट अफेयर्स आपको कंप्लीट करवा देता हो उसको आप लोग जरूर फॉलो करें, ठीक है। तो इस ये हो गया करंट अफेयर्स के लिए। इसके बाद बात करते हैं मास्टर स्ट्रोक, यानी कि कौन से ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिसके आधार पर बहुत सारे लोग दस साल तैयारी करके फेल हो जाते हैं, दो साल तैयारी करके लोग पास हो जाते हैं, यानी कि दो साल वाले नौकरी पा जाते हैं, दस साल वाले घर लौट आते हैं। वो क्या होता है, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि जो भी परीक्षाएं हो रही हैं, जो भी पेपर आपको सुलभ होते हों, जैसे मान लीजिए पीडी है, प्रतियोगिता दर्पण है, तो उसमें जो भी क्वेश्चन पेपर पब्लिश हो रहे हैं उसमें आपके मतलब का क्या है। जैसे मान लीजिए जनरल साइंस है या करंट अफेयर्स है, हिस्ट्री है, तो क्वेश्चन पेपर को जो होते हैं जिस परीक्षा की तैयारी आप कर रहे हैं उसके पिछले जितने संभव हो वो सारे क्वेश्चन पेपर आप हल करिए। साथ ही साथ जो लेटेस्ट एग्जाम हो रहे हैं उसके क्वेश्चन पेपर को भी आप लोग हल करते रहें और जितने भी इसमें नए बिंदु आपको मिलते हैं वो सारी चीज़ें आप अपने नोट्स में नोट करते रहें। याद रखिएगा कि मैं आज तक जितने भी सफल लोगों से मिला हूँ सबके पास अपना एक नोट्स होता है, तो आपके पास भी अपना एक सेल्फ मेड नोट्स होना चाहिए। तो ये एक बहुत ही संक्षिप्त जानकारी है उनके लिए जो न्यू कमर हैं, पहली बार आए हैं परीक्षा की तैयारी में करने के लिए, और ये किताबें आपके पास मस्ट है होनी चाहिए, ठीक है। विस्तृत गाइडेंस आपको अगले वीडियो में, तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Have a great day.